दोस्तों, क्या आप एग्ज़ाम में जाने वाले हैं? क्या आपका हिंदी का पेपर जस्ट बाद में है या कुछ घंटे बाद में है? अगर हाँ तो ये वीडियो पूरी तरह से आपके लिए ही है। इस वीडियो में आपको कुछ ग्रामर, हिंदी के व्याकरण बताए जा रहे हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम में जाने के पूर्व देख करके आप उस ग्रामर के व्याकरण के पॉइंट में पूरा नंबर लेने की क्षमता रखेंगे। आइए देखते हैं। यह वीडियो आपका यहाँ परीक्षा को नज़र में रखते हुए हिंदी व्याकरण को एकदम संक्षिप्त रूप में दिया जा रहा है। परीक्षा के मात्र कुछ घंटे पूर्व एक नज़र डालकर आप अपनी पूर्व तैयारी को तरोताज़ा कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? पहला पॉइंट क्या है? ग्रामर का पहला बिंदु, हिंदी व्याकरण का पहला बिंदु क्या है? ये है आपके सामने। पहला बिंदु है हिंदी वाक्य के प्रकार। अब ध्यान देना, हिंदी वाक्य के प्रकार ये आपके दो क्वेश्चन आएंगे। ये दोनों प्रकार अलग-अलग स्ट्रक्चर को लेकर के हैं। पहला प्रकार है हिंदी रचना के आधार पे, वाक्य रचना के आधार पर हिंदी वाक्यों का प्रकार, ये कैसे होता है देखेंगे। दूसरा होगा अर्थ के आधार पर प्रकार। हम इसके जस्ट बाद वो भी पॉइंट आपको आज ही देंगे ताकि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आने पर आपका कोई भी नंबर मिस न हो। देखते हैं, रचना के आधार पर वाक्यों के तीन प्रकार हैं। कितने? तीन प्रकार। अगर रचना के आधार पर देखेंगे वाक्य के आपके तीन प्रकार हैं। पहला आप देख रहे हैं सरल वाक्य, हिंदी का पहला प्रकार सरल वाक्य। दूसरा है संयुक्त वाक्य और तीसरा और अंतिम होता है मिश्र वाक्य। अब इनको अच्छे से समझने के लिए आइए हम एक एक प्रकार को एग्जाम्पल, उदाहरण के साथ देखते हैं और आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। अब अगली स्लाइड देखने के लिए आइए चलते हैं। ये है पहला प्रकार सरल वाक्य। सरल वाक्य मतलब आप देख सकते हैं इसके नाम से ही स्पष्ट है ये वाक्य सरल है। कैसे सरल है? अर्थात जिन शब्दों में केवल एक ही कर्ता, एक ही कर्म या एक ही क्रिया रहे। अब एक कर्ता, एक कर्म, एक क्रिया का मतलब क्या होता है? अगर सारी चीज़ें सिंगल हैं, अकेली हैं, उनको जोड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। मतलब उसमें योजक शब्द, संयोजक शब्द जिसे आप कंजक्शन कहते हैं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। ऐसे सारे वाक्यों को हम सरल वाक्य के रूप में जानते हैं। एग्जाम्पल देखिए, राघव प्रतिदिन स्कूल जाता है। राघव प्रतिदिन स्कूल जाता है। राघव है कर्ता, स्कूल है कर्म, जाता है क्रिया। ये सारी चीज़ें अकेले हैं, इसलिए उनको जोड़ने के लिए संयोजक का कोई आवश्यकता नहीं है। अर्थात आप यूँ पहचान सकते हैं, जिन वाक्यों में एक ही कर्ता, एक ही कर्म, एक ही क्रिया हो, वो हो जाते हैं सरल। या फिर जिन वाक्यों में संयोजक न हो, वो भी आप बोल सकते हैं सरल वाक्य है। सेकंड सेंटेंस है, लड़के मैदान में खेल रहे हैं। इस प्रकार से आप चार छः सेंटेंस और बना करके इसकी प्रैक्टिस करके एग्जाम में अच्छे नंबर ले सकते हैं। अब ये दूसरा प्रकार है संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य क्या होता है? अब संयुक्त वाक्य को समझने के लिए आप यहाँ पर देखिए कुछ संयोजक दिए गए हैं, किंतु, परंतु, लेकिन, या, अथवा, न तो ये न वो, एवं व। ये संयोजक अगर आपके वाक्य में दिखाई देते हैं तो 100% वो वाक्य आपके संयुक्त वाक्य की श्रेणी में माने जाएंगे और आप उसका नाम संयुक्त वाक्य लिख करके नंबर यहाँ पर ले सकते हैं। अब एग्जाम्पल यहाँ देख सकते हैं, दो एग्जाम्पल हैं। यहाँ पर न तो सीमा और न रंजन दिखाई दिए, न और न दो बार आ गया। दूसरे में आपको पहला अथवा तीसरा रूम लेना होगा, यहाँ पर कंजक्शन क्या है, अथवा। तो ये कंजक्शन से हम पता लगा लेंगे ये कौन से प्रकार का वाक्य है। अब आइए देखते हैं तीसरा वाक्य कौन सा है आपके सामने। ये है तीसरा प्रकार, अंतिम प्रकार, रचना के आधार पे मिश्र वाक्य। अब मिश्र वाक्य पहचानने के लिए भी आप संयोजक शब्दों का चयन कर लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए, उसी के आधार पर इन वाक्यों का नाम आप लिख सकते हैं। जैसे जिन वाक्यों में आप, आप देखिए कंजक्शन कौन कौन से हैं, कि, ताकि, जिससे कि, क्योंकि, जबकि, यद्यपि, जहाँ पर कि, तथापि, फिर भी आदि संयोजकों का उपयोग हो, उस वाक्य को आप मिश्र वाक्य कहेंगे। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, नीचे कुछ है, मैंने देखा कि तुम रो रहे थे। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कंजक्शन है आपका कि। करण रोज स्कूल जाता है जबकि उसके पापा उसको मना करते हैं। सिर्फ कंजक्शन संयोजक देख करके आप वाक्य का प्रकार बता सकते हैं। तीसरा, मैं इस खेल में भाग नहीं ले सकता क्योंकि मेरे पैर में चोट लगी है। इस प्रकार से कंजक्शन देख करके रचना के आधार पर इन तीन प्रकार के वाक्यों को पहचान सकते हैं और पूरा नंबर ले सकते हैं। आइए हम देखते हैं अब वाक्य का अगला प्रकार जो कि अर्थों के आधार पर पहचानना होता।
हिंदी वाक्य के प्रकार अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर वाक्यों के आठ प्रकार होते हैं। अब आप एक एक करके यहाँ लिखा हुआ है देख सकते हैं। पहला है विधानवाचक वाक्य। क्या है? विधानवाचक वाक्य। अब आप इसके लिए जरा ध्यान दीजिए, इंग्लिश में पढ़ चुके हैं असर्टिव सेंटेंस। दूसरा है निषेधात्मक वाक्य, नकारात्मक वाक्य जिसमें इनकार किया गया हो, मैं नहीं जाता हूँ, वो नहीं पढ़ते हैं। और तीसरा है आज्ञावाचक वाक्य, इसे आप इंग्लिश में पढ़ चुके हैं इंपरेटिव सेंटेंसेस। चौथा है प्रश्नवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक इंट्रोगेटिव, जहां पर क्वेश्चन मार्क होगा। और पांचवा है विस्मयादिवाचक या विस्मयादि बोधक वाक्य जिसमें विस्मय हो। और छठा है इच्छावाचक, जिसे हम बोलते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस। अगला है संदेहवाचक और लास्ट आठवां है संकेतवाचक वाक्य। अब आइए इसको और अच्छे समझने के लिए एक एक वाक्य को उदाहरण के साथ हम देखते हैं ताकि ये आसानी से आपकी समझ में आ जाए। आपके सामने है पहला प्रकार विधानवाचक वाक्य। विधानवाचक वाक्य मतलब असर्टिव सेंटेंस। अब यहाँ पर आप देख पहचानिए, जब वाक्य की शुरुआत किसी कर्ता से हो और अंत में पूर्ण विराम हो, ये दो चीज़ ध्यान रखें, इससे आप कभी भी विधानवाचक वाक्य पहचान सकते हैं या बना सकते हैं। जब वाक्य के शुरुआत में कर्ता हो, राम श्याम मोहन सीता मीता गीता, वह मैं तुम, और लास्ट में पूर्ण विराम हो, ऐसे ही वाक्यों को विधानवाचक वाक्य के नाम से जाना जाता है और इसे आप विधानवाचक के नाम से लिख सकते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर देखेंगे, रवि अपने पापा को, यह को है, रवि अपने पापा को पत्र लिखता है। रवि है कर्ता और लास्ट में पूर्ण विराम। यही पहचान है, बस दो पहचान है। दो पहचान के आधार पे आप कभी भी विधानवाचक वाक्यों को भूलने में गलती नहीं करेंगे। और इसका सेकंड एग्जाम्पल है, हम अपना काम खुद कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए, करता है हम और कर लेते हैं पूर्ण विराम, ये दो चीज़ें मिल गई, हम आसानी से असर्टिव सेंटेंस से बोलते हैं, ये विधानवाचक वाक्य बोलते हैं, पहचान सकते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, दूसरा है निषेधात्मक, निषेधवाचक वाक्य या नकारात्मक वाक्य भी बोलते हैं, नेगेटिव सेंटेंस। सीधी पहचान है, यदि विधानवाचक वाक्य में नहीं शब्द का उपयोग हो, याद रखना वर्ड माने सेंटेंस आपका नहीं ही है, नहीं आ जाए तो इसमें आप क्या बोलेंगे, निषेधात्मक या निषेधवाचक। बस इतनी जो आपने विधानवाचक वाक्य में देखा, एग्जैक्टली वही है, बस वो स्वीकारात्मक होता है और ये नकारात्मक होता है। उसमें किसी बात को स्वीकार कर लिया जाता है, मान लिया जाता है, इसमें किसी चीज़ को इनकार दिया जाता है, नहीं रहता है। अब एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, रवि अपने पापा को पत्र नहीं लिखता है। अगर मैं बोल दूं रवि अपने पापा को पत्र लिखता है, तब तो आप क्या बोलेंगे, ये विधानवाचक हो जाएगा। अगर रवि अपने पापा को पत्र नहीं लिखता है, ये होगा निषेधात्मक, नकारात्मक, निगेटिव। हम अपना काम खुद नहीं कर सकते हैं, हम अपना काम खुद नहीं कर सकते हैं, इसमें इनकार की बात आई है, इसलिए आपका हो जाएगा निषेधात्मक वाक्य। अब देखते हैं तीसरा प्रकार क्या है। तीसरा प्रकार है आज्ञा सूचक, आज्ञा बोधक वाक्य, आज्ञार्थी वाक्य, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं इंपरेटिव सेंटेंस। इसमें कैसे पहचानेंगे? जिस वाक्य के जिस वाक्य के द्वारा किसी को कुछ करने को कहा जाए या करने से मना किया जाए, उसे कहते हैं आज्ञावाचक सेंटेंस, आज्ञा सूचक वाक्य। और एक पहचान और देख लीजिए, सेंटेंस के लास्ट में, वाक्य के अंत में वो रहेगा। जैसे खाना खाओ, मुंबई जाओ, पत्र लिखो, या फिर ये सम्मान सूचक शब्द में ये होता है। जैसे आप मुंबई जाइए, आप खाना खाइए, आप पत्र लिखिए, कक्ष सुबह जल्दी उठो, वो है। कक्षा में शांति बनाए रखिए, ऐसे वाक्य को आप बोलेंगे आज्ञार्थी वाक्य। अब आपके सामने है यह चौथा प्रकार। चौथे प्रकार में क्या है? प्रश्नवाचक वाक्य, इंट्रोगेटिव सेंटेंस। जिन वाक्यों के अंत में क्वेश्चन मार्क लगा हो, सिंपल सी बात भैया, और कुछ मत देखना, क्वेश्चन मार्क, ये क्वेश्चन मार्क लगा होगा उसे आप बोल देंगे इंट्रोगेटिव प्रश्नवाचक वाक्य। अब एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, दो दिए गए हैं, क्या तुम मेरे साथ आओगे, क्वेश्चन मार्क लगा है। वे लोग इन दिनों कहाँ रहते हैं, क्वेश्चन मार्क लगा है। ऐसे वाक्य को हम क्या बोलते हैं, प्रश्नवाचक वाक्य। अगला वाक्य देखेंगे इस प्रकार से। यह है पांचवा विस्मयादि वाचक वाक्य, विस्मयादि बोधक वाक्य, माने ऐसे वाक्य जिनसे विस्मय हो, आश्चर्य हो, वो हर्ष के रूप में, उदासी के रूप में, गंभीरता के रूप में, उसे हम विस्मयादिवाचक वाक्य बोलते हैं। जैसे, और दूसरी बात, विस्मयादिवाचक वाक्य लास्ट में ये निशान लगता है, नाम याद रखना, इसको बोलते हैं विस्मयादिबोधक चिन्ह यहाँ पर, ठीक है। जिन वाक्यों के विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा हो, इसका प्रयोग किया गया हो, उसे आप विस्मयादिबोधक वाक्य ही जानो। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं नीचे, शाबाश तुमने तो कमाल कर दिया। ये अब शाबाश के बाद में एक्सक्लेमेटरी साइन यहाँ पर लगा हुआ है। ऐसे वाह क्या बात है, या कितना सुंदर पेड़ है, कितना सुंदर आदमी है, कितनी अच्छी लिखावट है, ऐसे वाक्य को विस्मयादिवाचक वाक्य के नाम से जानते हैं। अब उसके बाद आइए देखते हैं छठवां क्या है सामने आपका इच्छावाचक वाक्य। इसे ही इंग्लिश में ऑप्टेटिव सेंटेंस बोलते हैं। ऑप्टेटिव सेंटेंस, इच्छावाचक वाक्य। इन वाक्य के द्वारा हम अपनी तमन्ना, अपनी ख्वाहिश, अपनी इच्छा जाहिर करते हैं। जिन वाक्यों में शुभकामना, आशीष, आशीर्वाद, आकांक्षा, बधाई वाले शब्द हों, याद रखना यह है शुभकामना है, आशीष, आशीर्वाद, आकांक्षा, बधाई वाले शब्द हों, या उन्हें हम बोलते हैं इच्छा सूचक वाक्य। एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर, जुग जुग जियो, जुग जुग जियो मेरा लल्ला, ये ठीक ना, जन्मदिन मुबारक हो, शुभ प्रभात, शुभ संध्या, होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ऐसे वाक्यों को हम क्या बोलते हैं? इच्छावाचक वाक्य। छह प्रकार हो गए। आइए देखते हैं अगला। सातवां प्रकार है संदेह सूचक वाक्य। संदेह सूचक वाक्य मतलब जहां पर शंका व्यक्त की गई हो, शंका है, संभावना है, संदेह का इसका बोध होता है, उसे हम कहते हैं संदेह सूचक वाक्य। जैसे शायद, काश, संभवतः, ऐसे शब्द का उपयोग जहां पर होगा वो आप वहां पर क्या बोलेंगे? संदेह सूचक वाक्य। जैसे काश तुम यहाँ होते, या देखिए एग्जाम्पल यहाँ पर नीचे दो दिए गए हैं और बनाइए आप, काश तुम यहाँ होते, वे चले गए होंगे, शायद कल तक तुम आओगे, संभवतः बरसात होने वाली है या संभवतः बारिश हो सकती है। ऐसे वाक्यों को हम क्या बोलते हैं? संदेहवाचक वाक्य। ये सात प्रकार हो गए बच्चों। आइए देखते हैं अंतिम और आठवां प्रकार क्या है आपके सामने। इस ये है संकेतवाचक वाक्य। इसमें आपको संकेत दिया जाता है, कुछ इंगित किया जाता है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, इधर, यहाँ पर इधर, उधर, यहाँ, वहाँ, यदि, अगर, नहीं तो, ऐसे वाक्यों को संकेतवाचक बोलते हैं। जैसे मेरा घर उधर है, तुम यहाँ पर बैठो, तुम वहाँ पर जाओ, ऐसे वाक्यों को संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। अब आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा कैसे, वो एक बार देख लीजिए। सिंपल सी बात होगी, आपको एक सेंटेंस दिया जाएगा, एक एक सेंटेंस कोई भी हो सकता है, उसे बोलेगा परिवर्तित कीजिए निषेधात्मक वाक्य में, प्रश्नवाचक में, विस्मयादिबोधक में। ऐसे आप चेंज करके पूरा नंबर ले सकते हैं इस एग्जाम में। अब ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना न भूलें, और ऐसे ही वीडियो के लिए आप इंतज़ार कीजिए। बहुत जल्द ही कुछ ऐसे ही लाभदायक और उपयोगी वीडियो लेकर मैं आपसे मिलता हूँ। Thank you very much.